राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है कार्यक्रम समय का महत्व।
नमस्कार दोस्तों, आज हम तुम्हें एक कहानी सुनाते हैं। ये कहानी भाई बहन की है। भाई का नाम मोहन है और बहन का नाम है लक्ष्मी। दोनों विद्यालय में पढ़ते हैं। विद्यालय उनके गाँव में ही है और दोनों रोज सुबह विद्यालय इकट्ठे जाते हैं।
मोहन, अरे ओ मोहन, अभी तैयार नहीं हुआ।
आ रहा हूँ दीदी।
तू इतनी देर से कर क्या रहा है? जल्दी कर, नहीं तो आज फिर देर हो जाएगी।
आ रहा हूँ ना।
मोहन ने लक्ष्मी की बात पर ध्यान नहीं दिया। लक्ष्मी कब तक इंतज़ार करती? वो अकेली ही विद्यालय चल दी। लक्ष्मी हर रोज ठीक समय पर विद्यालय जाती, लेकिन मोहन कभी भी समय पर नहीं पहुँच पाता। इसीलिए मास्टर जी मोहन को रोज डांटते।
आज फिर देर कर दी मोहन।
जी वो वो रास्ते में वो
हम्म रोज रोज बहाने नहीं चलते बेटा। समय पर विद्यालय आया करो, मन लगाकर पढ़ा करो, नहीं तो बाद में पछताओगे।
आज क्षमा कर दीजिए मास्टर जी। कल से समय पर ज़रूर आऊँगा।
मास्टर जी ने मोहन को क्षमा नहीं किया। मोहन को सजा मिली। उसने कान पकड़े, दंड बैठकें लगाई। फिर मोहन ने मन ही मन निश्चय किया कि वो कल से हर काम समय पर करेगा।
जल्दी उठेगा, भोजन समय पर करेगा, समय पर विद्यालय जाएगा, शाम को समय पर खेलेगा और समय पर पढ़ेगा। लेकिन मोहन अपने निश्चय को पूरा नहीं कर पाया, क्योंकि अगले ही दिन से सारा कार्यक्रम फिर बिगड़ गया। मोहन फिर देर से उठा।
अरे आज फिर देर हो गई। हे भगवान। दीदी, ओ दीदी।
किसे पुकार रहा है रे? दीदी को?
आ, हाँ।
वो तो कब की स्कूल चली गई।
चली गई?
हाँ। मोहन बेटा, सुबह जल्दी उठा कर।
फ़िक्र मत करो माँ, कल से मैं कभी भी देर नहीं करूँगा। कुछ ही देर में स्कूल पहुँच जाऊँगा।
<laughs> तेरा तो बेटा रोज का यही काम है, बस कहता ही रहता है, जब जल्दी उठे तब जानू।
माँ समझाती, दीदी समझाती, मास्टर जी डांटते, पर मोहन किसी की बात पर ध्यान नहीं देता।
मोहन, अरे ओ मोहन, अभी तक खेल ही रहा है।
तो क्या करूँ?
पढ़ाई नहीं करेगा क्या? परीक्षाओं में सात ही दिन तो बाकी हैं।
पढ़ता तो हूँ।
कहाँ पढ़ता है? सारा दिन तो तू खेलता रहता है। अब भी मान ले मेरी बात, समय बहुत कम है। अरे तू चला कहाँ?
खेलने।
पर अभी तो तू खेल कर आया है। बाहर मत जा, नहीं तो माँ से कह दूँगी।
तो बोल दे माँ से, हमेशा पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई।
माँ, माँ।
नहीं पढ़ता नहीं पढ़ता नहीं पढ़ता।
इस तरह दोस्तों, मोहन ने सारा समय खेलकूद में ही गंवा दिया। और लक्ष्मी, वो सुबह जल्दी उठती, नहा धोकर भगवान की पूजा करती, तब तक माँ नाश्ता बना देती। नाश्ता खाकर लक्ष्मी विद्यालय चल देती। दोपहर को घर वापस आती, माँ के काम में सहायता करती। शाम को थोड़ा खेलती, रात को खूब मन लगाकर पढ़ाई करती, यानी वो अपना हर काम समय पर करती।
मोहन, ओ मोहन!
अरे आप मास्टर जी, नमस्ते।
नमस्ते। यहाँ से जा रहा था, सोचा आपसे मिलता चलूं।
हाँ हाँ, आइए बैठिए।
हम्म वो मोहन कहाँ है?
यहीं कहीं खेल रहा होगा। क्यों, क्या बात है?
वो कक्षा में मासिक परीक्षा ली गई। मोहन सभी विषयों में फेल है।
क्या?
हम्म घबराने से कुछ ना होगा। अभी तो वार्षिक परीक्षा बाकी है। उसे समझाइए कि वो मन लगाकर पढ़ा करे। अब भी कुछ नहीं बिगड़ा, नहीं तो फेल हो जाएगा।
नहीं नहीं, ऐसा मत कहिए मास्टर जी। मेरी तो बिल्कुल नहीं सुनता मोहन। सारा दिन खेल ही खेल। मुझे तो कुछ समझ नहीं आता क्या करूँ। आप ही समझाइए ना उसे।
हम्म खेल में तो उसका कुछ ज़्यादा ही ध्यान है। ठीक है, मैं कोशिश करूँगा। अच्छा, अब मैं चलता हूँ।
अच्छा मास्टर जी, नमस्ते।
नमस्ते।
मास्टर जी चले गए। बाद में माँ ने मोहन को बहुत समझाया। मास्टर जी ने भी समझाया, लेकिन मोहन की समझ में कुछ न आया। वो मनमानी ही करता रहा। परीक्षाएँ हुई, परिणाम निकले। लक्ष्मी कक्षा में प्रथम आई और मोहन, जानते हो उसका क्या हुआ?
माँ माँ मैं पास हो गई, माँ मैं पास हो गई।
सच? और मोहन
वो वो मोहन, वो माँ।
फेल हो गया है ना? अरे मैं जानती थी यही होगा। जो बच्चा ना समय पर पढ़े, ना समय पर मेहनत करे, वो कभी भी पास नहीं हो सकता।
लेकिन माँ, मोहन है कहाँ?
खेल रहा होगा यहीं कहीं, और क्या।
अरे चुप हो जाओ, चुप हो जाओ। अब रोने से क्या है? हम्म हम्म रोने से पास हो जाओगे क्या?
मास्टर जी नमस्कार।
नमस्कार बेटी, लीजिए बहन जी, संभालिए मोहन को।
आ बेटा,
विद्यालय में कोने में अकेला बैठा रो रहा था।
चुप हो जा, चुप हो जा बेटे, रोते नहीं। अरे अब रोने से क्या लाभ? पहले तो किसी की बात सुनी नहीं और अब अरे आप खड़े क्यों हैं मास्टर जी? बैठिए।
हाँ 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 हाँ, हम्म। अरे भाई, जो होना था वो तो हो गया। अब मोहन, तुम आज से बल्कि अभी से मन में निश्चय कर लो कि तुम मन लगाकर पढ़ोगे। अगर बेटा तुम समय पर पढ़ो, समय पर खेलो, यानी अपना हर काम समय पर करो, तो भला पास क्यों नहीं होगे?
हाँ मास्टर जी, मुझे पता चल गया। मेरे सभी दोस्त पास हो गए ना, वो सब बहुत खुश हैं। वो अब मुझसे बात भी नहीं करते। मैं फेल हो गया हूँ ना, इसलिए। मास्टर जी, मैं अब ज़रूर पढ़ूँगा ज़रूर पढ़ूँगा।
हाँ शाबाश। अरे लक्ष्मी, तुम चुपचाप क्यों खड़ी हो? अरे तुमने माँ को बताया नहीं कि तुम्हें कल पुरस्कार मिलेगा?
सच?
हाँ।
दीदी को पुरस्कार मिलेगा।
हाँ, और तुम भी अगर दीदी की तरह पढ़ोगे तो तुम्हें भी अगले वर्ष पुरस्कार मिलेगा।
आप देखना मास्टर जी, अगले साल मैं भी कक्षा में प्रथम आऊँगा।
हाँ हाँ, क्यों नहीं, क्यों नहीं।
हाँ।
मेरा मोहन भैया तो अच्छा लड़का है।
मोहन को सारी बात समझ में आ गई। अगले साल मोहन ने अपना समय बेकार नहीं गंवाया। पढ़ाई के समय वो पढ़ा और खेल के समय पर खेला। और फिर हाँ, इस बार तो उसे पास होना ही था और मोहन पास हो गया। दोस्तों, तुम भी अपना हर काम समय पर करना। अच्छा, फिर मिलेंगे। नमस्कार।